मैंने बड़े तगड़े जो लड़के हैं ना उनको आपसे इंट्रोड्यूस कराना है और उनके बारे में आपको बहुत सारी बातें बतानी है। थोड़ा तारुफ पहले मैं करवा दूं। ये आर ई डब्ल्यू ईस्टर्न जो रेसलिंग टाइटल है वो एक बार फिर से पाकिस्तान ने जीत लिया है और इस बार ये टाइटल पाकिस्तान के फैसल शहजाद के हिस्से में आया है। R E W eastern title का आगाज़ पाकिस्तान से हुआ था। ये टाइटल इंडियन Wrestlers ने भी जीता, फिर ये टाइटल नेपाल के हिस्से में गया और अब ये दोबारा पाकिस्तान आ गया। और इस बारे में बहुत कुछ जानना है हमें। और इस बार के फातेह इसके जो फैसल शहजाद हैं वो इस वक्त हमारे साथ ही मौजूद हैं, जो कि हीरो पाकिस्तानी हैं। फैसल शहजाद एंड मुस्तफ़ा वो भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। तो welcome to our show, बहुत शुक्रिया आप दोनों की आमद का। अच्छा वैसे आ, मैंने तो जब जब देखा है वो इंटरनेशनल रेसलिंग ही देखी है, वही रिंग और वही Wrestlers जो कि फेमस भी हैं।
जी thank you. Hmm hmm
ये पाकिस्तान में शुरू हुआ, कब शुरू हुआ, किसने शुरू किया, ऐसा उस तरह हाईलाइट नहीं हुआ। और इतनी जगहों से आप बता रहे हैं कि ये बेल्ट होती भी, भी आ गई आपके पास वापस। सफ़र बताएंगे कैसा रहा इसका?
जी।
इसका सफ़र तो अल्हम्दुलिल्लाह ऑलमोस्ट छः साल हमें हो गए हैं इसको करते हुए और माशाल्लाह से हमारी इंटरनेशनली अचीवमेंट्स बहुत हैं। और अगर आपको नहीं पता लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत फ़ैन फॉलोइंग है।
नहीं, Wrestlers को पता होगा, जो फैंस हैं उनको पता होगा।
हाँ <laughs> हाँ।
मैं चूंकि थोड़ा सा दूर हूँ रेसलिंग से, इसलिए मैं आपसे जानूंगी।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, तो हमारी फ़ैन फॉलोइंग बहुत है और अल्हम्दुलिल्लाह आए दिन कोई ना कोई किसी शोज़ में हम लोग हमारे Wrestlers होते ही हैं और माशाल्लाह से कवरेज भी हमें काफ़ी मिलती है और पूरे ऑलमोस्ट हम लोग पाकिस्तान में रेसलिंग के इवेंट्स करा चुके हैं। और अभी लास्ट जो हमारा इवेंट हुआ है जिसमें फैसल ने अचीवमेंट हासिल की है वो लास्ट थर्टीएथ ऑफ सितंबर को एट्रियम मॉल में इवेंट हुआ था, जिसमें मैं और फैसल शहजाद पार्टनर थे और हमने एक डी एक्स की टीम को जो इसमें हराया था।
अच्छा, डी एक्स की टीम को आप लोगों ने हराया था, क्या बात है, ज़बरदस्त। अच्छा मुझे ये बताइएगा, वैसे पाकिस्तान में नौजवानों का क्या इंटरेस्ट आप देख रहे हैं? आप बता दीजिए फैसल।
Thank you Sehrish, बहुत शुक्रिया फर्स्ट ऑफ ऑल आपका इनवाइट करने के लिए। पाकिस्तान के अंदर देखें जो रेसलिंग है ना, रेसलिंग एक पाँच साल का बच्चा भी इंजॉय करता है और एक अस्सी साल का बुज़ुर्ग भी इंजॉय करता है।
हम्म।
और पाकिस्तान के अंदर हमने ये देखा है कि हमारे घर के अंदर जब रेसलिंग लगी हुई होती थी तो हर बंदा देख रहा होता था, और इसीलिए मुझे भी रेसलिंग देखने का बहुत क्या
अच्छा, मुझे तो फेक लगता था कि शायद ये फेक ड्रामा हो रहा है, कोई सच में इतने मुक्के वगैरह नहीं चल रहे।
हम्म
अरे इतना लोग खूनों खून हो जाते हैं वहाँ पे, स्ट्रेचर पे चले जाते हैं।
बिल्कुल हो जाता है अगर, बिल्कुल मुझे तो लग, लगता था कि शायद उन्होंने अपने मुंह में ना एक्टिंग करते हुए होता है।
हाँ
आप तो खैर माशाल्लाह से एक्टर भी हैं, तो आपको आइडिया होगा कि जब ड्रामा करना हो तो फिर तो सब कुछ ही हो जाता है।
हाँ हाँ, हो तो जाता है, लेकिन आपको ऐसा लगता था कि फेक है।
था हाँ।
हम्म।
फिर किस चीज़ ने ये गलत साबित किया?
देखिए, बातों ने जो सुना रेसलर से, मुलाकातें हुई, उनसे ही पता चला था।
हाँ हाँ हाँ।
तो ऐसा चीज इतना इजी गेम नहीं है, वरना Wrestlers के बारे में यही कहा जाता है किसी का नाक टूटा होगा, किसी का दांत टूटा होगा, ये इतना आसान नहीं है।
ये देखिए कॉम्बैट सपोर्ट, ये कॉम्बैट स्पोर्ट्स में आता है रेसलिंग। अगर जब आप रेसलिंग देख रहे होते हैं तो वो रेसलर जो है वो दस दस फुट की बुलंदी से जंप मारते हैं दूसरे के ऊपर, उनके हड्डियों के ऊपर, उनके पेट के ऊपर, उनकी कमर के ऊपर, तो ये फेक कैसे हो सकता है?
बिल्कुल ऐसा ही है।
आप मुझे बताएं। वो उनकी ट्रेनिंग इतनी ज़्यादा होती है, इतनी एक्सटेंसिव ट्रेनिंग होती है। कोई भी चीज़ आप आप ट्रेन करते हैं वो मसल बिल्ड होता है, फिर उसमें स्ट्रेंथ आती है, तो वो ट्रेनिंग ऐसे इतनी ज़्यादा कर लेते हैं।
सर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन पता है जब हम हम लाइव नहीं देखते ना, जब हम सिर्फ पर्दे पे देखते हैं तो फिर वो कुछ भी आपको पता है कि हो सकता है, तो वो उस वक्त के ख्यालात थे।
देखते हैं, हाँ, हम्म
अब तो माशाल्लाह हो और आप जीती जागती एग्जाम्पल हमारे सामने है।
हम्म घुटना टूटा हुआ है मेरा, सीरियसली बता रहा हूँ। मैं ज़िंदगी में पहली दफ़ा रेसलिंग खेला हूँ और छः महीने से ट्रेनिंग ले रहा था क्योंकि शौक था। और मुस्तफ़ा से मुलाकात हुई, मुस्तफ़ा सीईओ हैं इसके रेवोल्यूशन ईस्टर्न रेसलिंग के। और जब इनसे मुलाकात हुई तो मैंने उनसे कहा कि मैं मार्शल आर्ट्स खेलता रहा हूँ, मैं क्रिकेट खेलता रहा हूँ, रेसलिंग का मुझे बहुत शौक है और मैंने देखा है कि आप कराची के अंदर, पाकिस्तान के अंदर रेसलिंग को आप ऑर्गेनाइज़ करते हैं।
अच्छा वैसे आप <clears throat> चूंकि एज ए एक्टर भी आप बता रहे हैं कि आप काम करते रहे, <clears throat> ये शौक कैसे हो गया?
जी हम्म
बिल्कुल ही ऑपोजिट।
देखिए असल में सीन ये है, मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर ना कोई एक्शन हीरो नहीं है, ठीक है, और मैं अपनी तैयारी कर रहा हूँ एक्शन हीरो बनने की, तो उस सिलसिले में मैं हर चीज़ कर रहा हूँ। मैं यूएफसी भी खेलने की तैयारी कर रहा हूँ, अभी हम बात कर रहे थे, मैं एमएमए खेलने की भी तैयारी कर रहा हूँ। मैं ऑलरेडी मार्शल आर्ट्स तो खेलता था और मार्शल आर्ट्स भी खेलता हूँ अभी, और फिटनेस जो है ऑफ कोर्स एक एक्टर के लिए ज़रूरी होती है, एक एक्शन हीरो के लिए। तो मैं अपनी जो तैयारी कर रहा हूँ वो पाकिस्तान को एक एक्शन हीरो देने की कर रहा हूँ। सो that's why,
ज़बरदस्त, चले ज़बरदस्त। अच्छा मुस्तफ़ा, मुझे आप ये बताइएगा, आपको एक्स मैक भी कहते हैं, तो ये आपने इसका आगाज़ किया और माशाल्लाह से नहीं नहीं it's okay, no problem.
sorry ये इसके पीछे छुप रहा था, sorry.
अच्छा मुझे ये बताइएगा कि अभी चूँकि ये बड़े अच्छे लेवल पर चल रहा है और हम लोग जीत भी रहे हैं, टाइटल वापस हमारे पास आ गया है, इसको मज़ीद पज़ीराई मिलनी चाहिए।
जी जी
जब इतना आप लोगों की एफर्ट्स हैं तो हमें फिर उस रिंग में भी जाके खेलना चाहिए जो हम बचपन में टीवी पे देखा करते थे।
एग्जैक्टली। हम्म
हम्म इसके लिए ज़रूरी है कि बोल टीवी आए हमारे इवेंट्स को कवर करे,
हम्म
क्यों नहीं आएगा, जब आप आ गए हैं तो बोल भी जाएगा।
<laughs> हाँ, तो हम एग्जैक्टली
बॉल भी आए हमारे इवेंट्स को कवर करे और वो दिखाए पूरे पाकिस्तान को।
अच्छा लेकिन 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 हम लोग वहां पे रिप्रेजेंट क्यों नहीं कर पा रहे, ये बताइएगा।
हमारा तो देखें जो, हाँ नहीं, हमारा तो जो रिंग है वो प्रॉपर फुली उसी स्केल पर है जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड होता है उसके हिसाब से ही है।
सही,
और क्योंकि अगर आप डब्ल्यू डब्ल्यू ई की बात करती हैं तो वो ऑलरेडी उन्होंने इंडिया को काफ़ी कैप्चर किया हुआ है। और जब आप देसी वर्जन को जब वो दिखाना चाहते हैं तो वो इंडिया को दिखा देते हैं ज़्यादा ना, तो उसमें वजह से पाकिस्तान थोड़ा वहाँ पे हाईलाइट नहीं हो पाता। बट फिर भी डब्ल्यू डब्ल्यू ई में स्टिल हमारे जो Wrestlers हैं, मुस्तफ़ा अली मेरे हमनाम ही हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ई में, वो कैनेडियन जो है वो भी हैं, लेकिन वो उनसे भी हमारे राब्ते चल रहे हैं।
हम्म
इंशाल्लाह हम उनको चाह रहे हैं कि वो यहाँ आएँ और हमारी रेवोल्यूशन ईस्टर्न रेसलिंग को साथ साथ प्रमोट करें और यहाँ पर भी उस लेवल के कंपटीशन और उस लेवल का इवेंट ऑर्गेनाइज़ कराएं हमारे साथ, ताकि और लोग इसमें मज़ीद इंगेज हो सकें।
बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। अच्छा मैं आपसे पूछूंगी कि इसकी ट्रेनिंग के हवाले से कि वो कितनी हार्ड होती है, क्या क्या ख्याल रखे जाते हैं।
हम्म हम्म हाँ, इवन के मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, सॉरी टू इंटरप्ट you, कि यूके के अंदर भी हमारी एक फ़ीमेल रेसलर हैं जो कि पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हैं, उनका नाम है नीसा।
ज़बरदस्त। मुझे ये बताइएगा आप कि क्या वजह है कि मैं आपसे मुस्तफ़ा की सवाल कर रही हूँ कि पाकिस्तान उस तरह से हाईलाइट नहीं हो रहा, इंडिया हाईलाइट कर रहा है, फिर ओवरसीज में आपके पास इतने अच्छे Wrestlers मौजूद हैं, वो भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ज़ाहिर है वो तो करीब है, तो फिर क्यों क्यों नहीं हो रहा?
जी। हम्म। देखें, वो जो ओवरसीज़ हैं वो ऑलरेडी डब्ल्यू डब्ल्यू ई के कॉन्ट्रैक्ट में हैं, ठीक है, तो इस वजह से अभी उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, बट इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं है।
हम्म सही।
हम भी इंशाल्लाह जब इंटरनेशनली परफॉर्म कर रहे हैं और अचीवमेंट्स भी हैं हमारे पास, तो इंशाल्लाह उस लेवल पे ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता मैं देख रहा हूँ इंशाल्लाह पहुँच जाएगी।
चलें जी, वो वक्त लगेगा लेकिन इंशाअल्लाह इस लेवल पे पहुंच जाएंगे।
हम्म। हाँ।
मुझे ये बताइएगा फैसल, कैसा महसूस हो रहा है एक्शन हीरो बनने की तैयारी में आपको छः महीने में ही कामयाबी मिल गई, बेल्ट आपके पास आ गई?
हाँ, ये ये अल्लाह ताला का मुझ पर बहुत करम है और जो मेरे ट्रेनर्स हैं ये उनकी वजह से है, वरना लोगों को बहुत टाइम लगता है टाइटल हासिल करने में। तो I am very happy and I am looking forward to you know spend more time for wrestling and take out more time for wrestling. और पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करने के लिए मैं पूरी कोशिश करूँगा कि जिस जिस प्लेटफॉर्म पे मुझे मौका मिले मैं पाकिस्तान को एज अ रेसलर भी रिप्रेजेंट करूँगा।
चलें जी इंशाअल्लाह, क्यों नहीं। अच्छा मुझे आप बताइएगा मुस्तफ़ा, ट्रेनिंग कितनी सख्त थी इनकी, और आप जो ट्रेन कर रहे हैं आप, आपके पास टेक्नोलॉजीज एडवांस मौजूद हैं या फिर आपको ये अपने तई काविशें करनी पड़ रही हैं और आप इस नहज पर पहुंचे हैं कि माशाल्लाह आप मुल्क का नाम रोशन कर रहे हैं?
हम्म। जी जी नहीं, फैसल तो वैसे ही माशाल्लाह फ़िटनेस एंथुजियास्ट हैं और फ़िटनेस लेवल इनका बहुत अच्छा है।
काश हम में भी मोटिवेशन आ जाए,
और देखें, यही चीज़ होती है कि एक स्पोर्ट्स इनकी शुरू से ही आदत फ़िटनेस प्रायोरिटी पे थी, एज एन एक्टर भी, फिर जब ये रेसलिंग में आए तो इनकी ट्रेनिंग ट्रेनिंग तो टफ़ होती है, बट इन्होंने डेडिकेटली टाइम दिया उस चीज़ को, और फिर मैंने भी डेडिकेटली टाइम दिया है। जब आपको पता होता है टीचर को मज़ा वहाँ आता है जब उसको पता होता है कि उसका स्टूडेंट जो है मेहनत करने वाला है, तो इसलिए फिर टाइम पीरियड इन्होंने नहीं देखा कि मेरा आज शूट है या मुझे आज कहीं जाना है, इन्होंने कहा नहीं, फ़र्स्ट प्रायोरिटी पे मुझे ये करना है और मुझे हासिल करना है।
मेहनत करने वाला है।
तो माशाल्लाह आपके सामने ही है कि इन्होंने इतनी काम।
तो प्लान, अब नेक्स्ट प्लान क्या है?
नेक्स्ट प्लान ये है कि सबसे पहले तो सुबह जल्दी उठना है, जैसे कि हमारे इरफान साहब ने कहा कि जब तक आप जल्दी नहीं उठेंगे तो आप
हाँ। हाँ। हाँ,
अच्छा वैसे I
ज़िंदगी में कुछ नहीं करते।
लेकिन हम तो वैसे भी फजर में उठते ही हैं।
think so जितने भी फिटनेस फ्रीक लोग होते हैं जल्दी उठते हैं।
हाँ हाँ, हम फजर में ही उठते हैं हम।
हम जल्दी उठते हैं, हम तो हमारा काम शुरू होता है सात बजे, फजर के बाद we are up always.
<laughs>
वैसे तो मैं भी जल्दी उठ जाती हूँ, लेकिन
Of course आपका भी जो काम है, एरिया ऑफ वर्क आपने चुना है, उसमें भी आपको बहुत जल्दी उठना
हाँ। बहुत
लेकिन मेरी
पड़ता है।
जल्दी।
सबसे बुरी आदत ये है कि मैं वैसे एक्टिव रहती हूँ, लेकिन मैं कोई मतलब वो जो कहते हैं ना कि जिम जाना स्पेशली या
हम्म।
हम्म
कोई एक्टिविटी करना कि जिससे कि ज़रा वार्म अप हो या कार्डियो थोड़ा सा हो जाए, ये नहीं हो पाता।
नहीं, ये तो
इसकी मोटिवेशन
हम्म, ये
ज़रूरी है, ये तो
चाहिए।
बहुत ज़रूरी है। नहीं, इसके लिए मोटिवेशन नहीं, डिसिप्लिन चाहिए होता है।
ज़रूरी है। हाँ। हम्म।
मोटिवेशन तो एक दिन है, दो दिन बाद नहीं है। डिसिप्लिन जब तक नहीं बनेगा ये नहीं हो सकता, और ये आपको करना पड़ेगा।
यानी कि आप ये कह रहे हैं कि टाइम कैलकुलेशन और यानी कि
आधा घंटा 45 मिनट्स आपको निकालना है अपनी पूरी पूरे दिन के अंदर, और 45 मिनट्स में आपको कोई ना कोई एक्टिविटी करनी है। और ये उसी तरह जैसे आप खाना खाते हैं, जैसे नमाज़ पढ़ते हैं,
आप मतलब थोड़ा सा समझने की कोशिश करें, काम कोई भी करा लें, भले उसमें कोई फिजिकल एक्टिविटी हो, लेकिन स्पेशली टाइम निकाल के कुछ इस तरह का स्क्रिप्ट करना
हम्म,
वो यही कह रहे हैं ना, जैसे डिसिप्लिन की डिसिप्लिन इसमें ज़रूरी है।
आप घर पे कर लें,
फिर मोटिवेशन एक दिन होगी, दूसरे दिन नहीं होगी, लेकिन डिसिप्लिन होगी तो आपको पता है कि आपको अपने लिए एक टाइम देना है, तो उस टाइम में आप सर्टेन कुछ ना कुछ
देखें एग्जैक्टली। हम्म,
सही। चले अब मुझे ये बताइएगा कि वो बच्चे बच्चियां जो कि चाहते हैं कि वो रेसलिंग की तरफ आएँ और बचपन से पसंद करते हैं, उन्हें आप क्या मशवरा देंगे, कैसे गाइड करेंगे, वो कैसे ज्वाइन करें?
एक्टिविटी कर सकते हैं।
ये सीनियर ये बताएंगे।
उन्हें मशवरा तो नहीं, सबसे पहले तो उनको इनवाइट करूँगा कि फोर्टीन ऑफ अक्टूबर को बीच लग्जरी में हमारा फ़िटनेस एक्सपो होने जा रहा है, जिसके अंदर रेसलिंग बहुत मेजर पार्ट है। उसके साथ साथ body building, pro wrestling, arm wrestling, ये सारे जो है इसमें कंपटीशन हो रहे हैं। तो इसमें फ़िटनेस एक्सपो में चाहूँगा मैं।
अच्छी बात नहीं, हम लोगों को लड़वाते हैं आपस में।
नहीं लड़वाना नहीं, it's healthy activity है, स्पोर्ट है।
नहीं, हम लोगों को एंटरटेन करते हैं।
<laughs> हाँ हाँ हाँ,
अच्छा नहीं, लड़वाते तो हैं ना, घुटना ऐसे ही नहीं टूटा आपका।
हाँ, नहीं लड़ के अगर पचास लोग एंटरटेन हो रहे हैं तो हमारा तो दिन अच्छा गुजर गया।
आप लोगों को देख के जो बच्चे कॉपी करते हैं उनको आप क्या कहेंगे <laughs> बगैर किसी ट्रेनिंग के
हाँ, don't try this at home, don't try this at home.
वो ज़्यादा अच्छा नहीं है कि हाँ don't try this at home, but ये चीज़ तो अच्छी है कि वो किसी ड्रग में या किसी अदर एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो, इससे तो अच्छा है कि वो किसी हेल्दी एक्टिविटी में आए।
हेल्दी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाए। सही बात है। अच्छा मुझे ये बताइएगा कि रुझान क्या है, आ रहे हैं लड़के लड़कियां?
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा क्वेरीज़ हैं और हम कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो ट्रेनिंग करें, लोगों को आगे लेकर आएँ। और आपको पता है कि पाकिस्तान के भी जो हालात चल रहे हैं, इसमें इवेंट्स कराने में थोड़ा थोड़ा टाइम हमें लग जाता है, बट कोशिश ये होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोग इसमें इन्वॉल्व हो। जो पार्टिसिपेट नहीं कर पाते लेकिन वो एज आ व्यूअर्स तो आते हैं और हमारे जो रेसलिंग है इसको एंजॉय करते हैं।
ज़बरदस्त। अच्छा पता है बहुत सारी माएँ जो मुझे देख रही हैं वो बिल्कुल इससे एग्री करेंगी। वो छोटे छोटे बच्चे जिनको रेसलिंग देखने का शौक होता है ना, उनके मुक्के ऐसे लगते हैं किसी बड़े बच्चे ने मुक्का मारा है। तो जनाब ये बिल्कुल इसको हम घर पे ट्राई नहीं कर सकते और I think so नहीं दिखाना भी नहीं चाहिए इतनी छोटी एज में कि बंदा
हम्म
हाँ
वो देखे कि जनाब इतना वो इश्तियाल।
ट्रू। हाँ, अक्सर अक्सर होता ही है कि माएँ किचन में काम कर रही होती
मैसेज भी दे दें साथ जल्दी से,
हम्म।
माएँ किचन में काम कर रही होती हैं और बच्चे अपना खेल रहे होते हैं और उस वक्त वो रेसलिंग खेल रहे हैं और पता नहीं क्या क्या करते हैं, you never know.
फिर आवाज़ ही आती है बस एक लग गई।
हाँ एग्जैक्टली। सो
चले जी, अच्छा फाइनली कोई मैसेज देना क्विकली आप दे दें, फिर हमने क्लोजिंग की तरफ जाना है।
ऑफ कोर्स जी, मैं मैसेज देना चाहूँगा अपने तमाम देखने वालों को, ख़ासतौर पर यंगस्टर्स को, कि कोशिश करें अपने आप को फिजिकल एक्टिविटीज़ में लेके आएँ और स्पोर्ट्स का स्पोर्ट्स को अपनाएं। जितना ज़्यादा आप स्पोर्ट्स में रहेंगे उतने ज़्यादा आप हेल्दी रहेंगे। अगर
सही बात है बिल्कुल। चलें जनाब बहुत शुक्रिया मैक आपका भी और फैसल आपका भी।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।